नमस्कार, स्वागत है आपका Indiavoice पर। मैं हूं आपके साथ SweetyDixit. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। भारत निर्वाचन आयोग ने आज कर्नाटक विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया है। मुख्य चुनाव आयुक्त ने विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा की है। उन्होंने बताया है कि कर्नाटक में एक चरण में विधानसभा चुनाव होगा, 10 मई को मतदान होगा और 13 मई को मतगणना होगी। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने बताया कि राज्य में 5.21 करोड़ मतदाता है, जिनमें पुरुष मतदाताओं की संख्या 2.6 करोड़ है, जबकि महिला मतदाताओं की संख्या 2.5 करोड़ है। और बड़ी जानकारी यूपी उपचुनाव से जुड़ी ये बड़ी खबर, 2 सीटों पर उपचुनाव का हुआ ऐलान। स्वार और 96 विधानसभा सीट पर उपचुनाव का ऐलान, दोनों सीटों पर 10 मई को होगी वोटिंग। बड़ी जानकारी दे रहे हैं आपको, यूपी उपचुनाव की सीटों का ऐलान हो चुका है, 2 सीटों पर उपचुनाव का ऐलान हो चुका है। स्वार और 96 विधानसभा सीट पर उपचुनाव का ऐलान, दोनों सीटों पर 10 मई को वोटिंग होनी है। बड़ी जानकारी दे रहे हैं कि कर्नाटक में जहां एक तरफ विधानसभा का चुनाव होना है तो वहीं यूपी में उपचुनाव होना है, दोनों सीटों पर 10 मई को वोटिंग होनी है। बड़ी जानकारी आपके साथ साझा करें इस वक्त दोनों सीटों पर 10 मई को वोटिंग होनी है। तो यूपी उपचुनाव से जुड़ी ये बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आपकी टीवी स्क्रीन पर कि किस तरीके से 2 सीटों पर उपचुनाव का ऐलान हुआ है और 10 मई को वोटिंग होनी है। स्वार और 96 विधानसभा सीट पर उपचुनाव का ऐलान किया गया है। जानकारी दे दें कि 10 मई को वोटिंग होनी है। दोनों सीटों पर स्वार और 96 सीट पर 10 मई को वोटिंग होनी है। बड़ी जानकारी आपके साथ साझा कर रहे हैं, यूपी उपचुनाव से जुड़ी हुई बड़ी जानकारी, बड़ी खबर। प्रियम पाठक ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रियम, देखिए 10 मई का वो दिन है जब उपचुनाव के लिए वोटिंग होगी यूपी में।
बिल्कुल, देखिए उत्तर प्रदेश में दो विधानसभा की जो सीटें हैं वो खाली हुई हैं, जिसमें एक रामपुर विधानसभा की सीट है जहाँ से आजम खान के बेटे अब्दुल्ला आजम खान जो थे वो विधायक थे, लेकिन जैसे उन पर आरोप तय हुए और उनकी सदस्यता को रद्द किया उसके बाद से वो सीट खाली हुई थी। इसी तरीके से जो दूसरी सीट है वो मिर्जापुर की सीट है, जो सीट खाली हुई है, 96 सीट है जहां से विधायक राहुल कौल थे, अपना दल जो गठबंधन में है भारतीय जनता पार्टी के साथ उसके विधायक थे, लेकिन उनकी मृत्यु हुई है तो उसके बाद से वो सीट खाली हुई। तो इन दोनों ही सीटों पर उपचुनाव होने हैं और इसको लेकर अब चुनाव आयोग की तरफ से तारीखों की जो घोषणा है वो कर दी गई है। 13 अप्रैल को इसका गजट नोटिफिकेशन जो है वो जारी होगा। 20 अप्रैल को नामांकन का आखिरी दिन होगा। 21 अप्रैल को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। 24 अप्रैल को नामांकन पत्रों की वापसी की अंतिम तिथि होगी और 10 मई को इन दोनों ही सीटों पर उपचुनाव होगा। 13 मई को इन दोनों ही सीटों के जो नतीजे होंगे वो घोषित किए जाएंगे। तो जाहिर सी बात है कि भारतीय जनता पार्टी चाहेगी इन दोनों ही सीटों को अपने कब्जे में किया जाए और वहीं दूसरी ओर समाजवादी पार्टी चाहेगी कि जो एक रामपुर की जो स्वार विधानसभा की सीट खाते में आई थी 2022 के विधानसभा के चुनाव में, तो उसको बरकरार रखा जाए और जो सीट मिर्जापुर की 96 जो सीट है जिसको लूज किया था समाजवादी पार्टी ने, वो चाहेगी कि इसको अपने खेमे में किया जाए। इसके जरिए एक मैसेज देने का प्रयास हो कि लोग जो है वो अब समाजवादी पार्टी को जाना पसंद कर रहे हैं और इसके जरिए कहीं ना कहीं निकाय चुनाव में एक पार्टी और पार्टी का जो मनोबल है वो दोनों ही बढ़ेंगे और उसी के चलते ये दोनों ही पार्टियां हैं उनमें साफ तौर पर देखने को मिलेगा कि एक बेहतरीन फाइट जो है वो दोनों पार्टियों के बीच में देखने को मिलेगी। जब देखना होगा कि दोनों ही पार्टियां इन दोनों सीटों पर किन किन प्रत्याशियों को उतारती हैं और क्या कुछ जो है समीकरण है जिनको ध्यान में रखा जाएगा।
जी बिल्कुल, तो 13 मई को जो है इस उपचुनाव के नतीजे आ जाएंगे। लेकिन बात की जाए इलेक्शन कमीशन की तैयारियों की, तो कितने दिन में तैयारी होनी शुरू हो जाएगी इस उपचुनाव को लेकर?
देखिए, तैयारियां पूरी कर ली गई हैं, उसके बाद ही जो है चुनाव आयोग की तरफ से जो एक नोटिफिकेशन है वो जारी किया जाता है। तो यानी तैयारियां पूरी की जा चुकी हैं, दो सीटों पर उपचुनाव होना है, जिलों को सूचित कर दिया गया है। वहां पे जिलाधिकारी यानी कि जो जिला निर्वाचन अधिकारी होगा उसको नोटिफिकेशन की पूरी जानकारी जो तैयारियां करनी है और किस तरीके से पूरा शांतिपूर्ण तरीके से मतदान संपन्न कराना है, ये जरूर चुनाव आयोग की प्राथमिकता में होगा।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्रियम तमाम जानकारी के लिए। दो दो सीटों पर उपचुनाव का ऐलान हो चुका है, 13 मई को इसका रिजल्ट आएगा, मतगणना जो है 13 मई को होगी और 10 मई को चुनाव होना है। और बड़ी जानकारी, सोनिया और राहुल गांधी की संजय राउत के साथ बैठक। थोड़ी देर पहले राहुल गांधी संसद भवन पहुंचे। सदस्यता खत्म होने के बाद संसद भवन पहुंचे राहुल गांधी। सावरकर विवाद को लेकर कांग्रेस उद्धव गुट की बैठक हो रही है। तो राहुल गांधी का एक बयान था जिससे महाराष्ट्र के पूर्व सीएम जो थे वो नाराज चल रहे थे और इसलिए मल्लिकार्जुन खड़गे ने जो डिनर पार्टी रखी थी उसमें वो शामिल नहीं हुए थे। लेकिन अब देखिए कहीं ना कहीं ये अनउलझे रिश्ते जो है सुलझते हुए नजर आ रहे हैं और बैठक जो है वो हो रही है। आपको बता दें कि सदस्यता खत्म होने के बाद संसद भवन भी पहुंचे हैं राहुल गांधी। तो बड़ी जानकारी आपके साथ साझा कर रहे हैं। सावरकर पर जो बयान दिया गया था अब उसको लेकर बैठक हो रही है कांग्रेस और उद्धव गुट की। तो सोनिया और राहुल गांधी की संजय राउत के साथ बैठक हुई है। बता दें कि ये बैठक जो है सावरकर के बयान के मद्देनजर हुई है।
और शिवसेना उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने बुधवार को कहा कि उनकी पार्टी महाराष्ट्र के साथ राष्ट्रीय स्तर पर विपक्षी एकता को सबसे ऊपर रखेगी और संसद में विरोध प्रदर्शन में हिस्सा लेगी। ये बयान ऐसे समय में आया है जब ठाकरे गुट वीर सावरकर पर राहुल गांधी के बयान से नाराज हो गया था और विपक्ष की बैठक में शामिल नहीं हुआ था। सावरकर पर रार के बीच संजय राउत का ये बयान सामने आया है।
सवाल सर कि शिवसेना फैक्शन आप लोग नाराज थे जिस प्रकार से राहुल गांधी ने सावरकर पे हमला किया, सर क्या रहा?
देखिए, हमारी नाराजगी जो थी उस बारे में हमने 2 दिन पहले बात कर ली है। खड़गे साहब के यहाँ हम लोग नहीं गए थे, ये सच है, हम मीटिंग को नहीं गए थे, लेकिन अपोजिशन यूनिटी है और रहेगी, महाराष्ट्र में रहेगी और देश में भी रहेगी। हम एक साथ है, लेकिन हमारे जो कोई मुद्दे थे वो हमने जहां तक पहुंचाना था हमने पहुंचा दिए हैं और उसका रिजल्ट हमें मिल गया है।
आज जो अपोजिशन की मीटिंग है उसमें आप जाएंगे सर?
हम जाएंगे, जरूर जाएंगे,
मारा जाए के प्रोटेस्ट में भी आप उनका साथ देंगे?
डेफिनेटली। मैंने कहा कि हम सबसे ज्यादा अहमियत अपोजिशन की एकता को देते हैं, चाहे महाराष्ट्र हो चाहे राष्ट्रीय स्तर पर हो। महाराष्ट्र में जो महाराष्ट्र विकास आघाड़ी है उसमें हम एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं और राष्ट्रीय स्तर पर भी हम लोग सभी विपक्ष के साथ हम रहेंगे।
और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बार फिर साफ किया है कि उनका फोकस विपक्ष को एकजुट करने पर है। नीतीश कुमार ने कहा है कि विपक्षी एकता पर मेरा ध्यान है। 2024 के चुनाव में विपक्षी एकता हो और इसी को लेकर वो पहल कर रहे हैं। कांग्रेस की राय का इंतजार कर रहे हैं। विपक्षी एकता पर सीएम नीतीश का बयान आया है।
लोकसभा का चुनाव तो जानते हैं ना भाई कि विपक्ष के अधिक से अधिक लोगों की एकता मेरी इच्छा है ना, और तब से ना हम इंतजार कर रहे हैं। हम तो इंतजार कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोगों की इच्छा हो जाएगी, एकजुट हो जाएंगे, थोड़ा मजबूती के साथ 2024 का विधान इस लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे लोग मस्ती से। तो हम तो इसी इच्छा में, इसलिए हम चुपचाप बैठे हुए हैं अभी। अब आप जानते ही हैं कि आप दिल्ली में कितना बार हम 2 राउंड गए, सब लोगों से बातचीत हो गई है, तो हम वेट कर रहे हैं।
कांग्रेस ने देरी कर दी क्या सर?
अब हम तो वेट ही कर रहे हैं ना, हम इंतजार कर रहे हैं। उनके सब लोगों को तो कह दिए कि आप देख लीजिए, तय कर लीजिए कि अन्य लोगों के साथ मिलकर के करना है, तो हम लोग वेट कर रहे हैं, जिस दिन होगा उसी के लिए वेट कर रहे हैं। अनेक जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं उसमें तो बहुत लोगों की राय है आपस में, इसका हम वेट कर रहे हैं कि अगर उनकी भी इच्छा हो जाए और ज्यादा से ज्यादा लोग मिल जाएंगे तो और अच्छा होगा। तो हम इसीलिए इंतजार में हैं। तो अब आजकल कुछ बोलते नहीं हैं।
और सीएम योगी ने कुशीनगर जनपद में दौरे पर पहुंचे, जहां पर उन्होंने जिले को 451 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात दी, साथ ही 106 परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। इतना ही नहीं, 451 करोड़ से बने खड्डा तहसील का लोकार्पण भी किया। बता दें कि सीएम योगी ने खड्डा तहसील में आयोजित समारोह में 451 करोड़ रुपए की लागत से 329 परियोजनाओं का लोकार्पण तथा 1546 करोड़ रुपए की लागत से विभिन्न विधानसभाओं में 461 परियोजनाओं का शिलान्यास किया, जिसके बाद उन्होंने जनसभा को संबोधित करते हुए प्रदेश में चल रहे विकास परियोजनाओं के बारे में बताया।
यहाँ अनेक देशों के बौद्ध विहार स्थित हैं, जो इसे अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल बनाते हैं।
और हरदोई में कोल्ड ड्रिंक में नशीला पदार्थ मिलाकर नाबालिग के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है, जिसका आरोप गांव के ही एक युवक पर लगाया गया है। पीड़िता की मां ने बताया कि घटना के दौरान वो घर पर नहीं थी और तभी उसी बीच आरोपी युवक ने वारदात को अंजाम दिया। तो वहीं पुलिस अधीक्षक ने बताया कि नशीला पदार्थ मिलाने के बाद रेप किए जाने की तहरीर प्राप्त हुई है और तहरीर मिलने के बाद पुलिस अब जांच पड़ताल में जुट गई है।
इसमें एक गांव का लड़का है जिसने पीड़िता के साथ दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है। उक्त में थाना स्तर पर मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है और गिरफ्तार करके आवश्यक विधिक कार्रवाई की जाए।
रायबरेली में एक युवक का शव संदिग्ध परिस्थितियों में सड़क के किनारे मिला। शव मिलने से इलाके में हड़कंप मच गया है। तो वहीं स्थानीय लोगों की सूचना पर पुलिस पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा और शव की शिनाख्त करने में जुटी हुई है पुलिस। थाना क्षेत्र के गोपाल इंटर कॉलेज के पास की घटना बताई जा रही है। तो सड़क के किनारे युवक का शव मिला है, जिसको कब्जे में लेकर पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। और युवक कहां से आया, उसका शव कौन था युवक, इस बात की भी जांच पड़ताल करने में जुट गई है पुलिस। माफिया अतीक अहमद का काफिला बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे के रास्ते से बांदा की सीमा पर पहुंच गया है। बता दें कि प्रयागराज में पेशी होने के बाद अब वापस अतीक को साबरमती जेल लेकर जाया जा रहा है, जहां यूपी पुलिस महोबा, हमीरपुर, जालौना, झांसी होते हुए गुजरात के साबरमती पहुंचेगी। अतीक को सुरक्षित जनपद की सीमा से बाहर निकालने के लिए बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे पर जगह जगह पुलिस की टीमें मौजूद है।
उमेश पाल अपहरण केस में प्रयागराज की एमपी-एमएलए कोर्ट का फैसला आने के बाद माफिया अतीक के भाई अशरफ को बरेली जेल वापस भेज दिया गया। इस दौरान अशरफ ने पुलिस वैन में बैठे बैठे यूपी पुलिस के एक बड़े अधिकारी का नाम लिए बिना उन पर गंभीर आरोप लगा दिए हैं। अशरफ ने कहा है कि उससे किसी बड़े अफसर ने कहा है कि 2 महीने के अंदर तुम्हें फिर से किसी बहाने से जेल से बाहर निकालने और तुम्हें निपटा दिए जाओगे।
कोर्ट जिसे धमकी दिया है।
किसने धमकी दी और क्या धमकी दी है, एक बार बता दीजिए।
अच्छा चिट
2 हफ्ते में निपटा दिए जाओगे, 2 हफ्ते में फिर तुमको निकालेंगे जेल से और निपटा दिए जाओगे।
चिट तो नाम बताने में क्या दिक्कत है?
आपके ऊपर आरोप है, इसीलिए आपको रिमांड पर मांगा जा रहा है।
नहीं नहीं, हाई कोर्ट का साफ आदेश है कि जो भी कानूनी कार्रवाई कोर्ट करना चाहे वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जेल में कर सकती है, लेकिन फिर भी मुझे कोर्ट से मेरे भाई को जेल से निकाला गया।
अच्छा
उनके लिए सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि कोई भी कानूनी कार्रवाई करनी हो उसके लिए कोर्ट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कर सकती है।
अशरफ, आज अतीक अहमद से मुलाकात हुई, बात हुई?
और हाई कोर्ट ने ये भी आदेश दिया है मेरे लिए कि जब मुझे किसी भी वजह से जेल से अगर जेल ट्रांसफर वगैरह के लिए निकाला जाता है तो वीडियोग्राफी हो और मेरे पसंद का अधिवक्ता मेरे साथ रहे, जो कि कोई नहीं है।
अच्छा, अतीक अहमद से बात हुई?
आप ही लोग वीडियोग्राफी कर रहे हैं।
अतीक अहमद से मुलाकात हुई या जेल में बात हुई? बात हुई हाँ, कोर्ट में, कोर्ट में।
कोर्ट में मुलाकात हुई मेरी। हाँ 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 हाँ,
हाँ, क्या बात, क्या बोला अतीक अहमद ने, क्या बोला आपके बड़े भाई ने?
वो हमारे भाइयों के बीच की बात है, हम आपको कैसे बता सकते हैं इतने साल के बाद।
अच्छा ये बताइए, सद्दाम जो आपका साला है, उस पर कहा जा रहा है उसने यहाँ पे साजिश की, आपके साथ
जेल में मिला था वो।
अभी तो आप कह रहे थे हमने की, अभी तो आप कह रहे थे हमने की, अब कह रहे हैं सद्दाम ने की, फिर कहेंगे हमारी भाभी ने की।
शूटरों को मिलवाया, सद्दाम ने शूटरों को मिलवाया आपसे,
ऐसे तो फिर बहुत साजिश को नाम लेंगे आप।
नहीं, आपके ऊपर भी आरोप है, लेकिन सद्दाम चूंकि जेल से बाहर था, जब वो 11 तारीख को 9 लोग जो और
मैं विधायक रहा हूँ, मैं विधायक रहा हूँ, वो मेरा रिश्तेदार है, साला है, बहुत सारे हमारे समर्थक, बहुत सारे जानने
शूटरों को मिलवाया आपसे।
तो ये किसने कहा कि विधायक और एमपी जो है हत्या नहीं करवा सकते?
वाले।
इससे पहले भी आरोप।
और केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर हमला बोला। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी ने ओबीसी समुदाय का अपमान किया और जब कोर्ट ने उन्हें दोषी करार दिया तो उन्होंने कहा कि कोर्ट ही गलत है। राहुल गांधी को लगता है कि इस देश पर शासन करना उनका जन्मसिद्ध अधिकार है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने आगे कहा है कि राहुल गांधी हक की राजनीति करते हैं। वो सोचते हैं चूंकि वो एक निश्चित परिवार में पैदा हुए हैं इसलिए वो संविधान, अदालत और संसद से ऊपर है। वो ये भी सोचते हैं कि वो भारत के संविधान से भी ऊपर है।
मिस्टर राहुल गांधी अपने अहंकार के कारण डिस्क्वालीफाई हुए। उन्होंने ओबीसी समाज का जो अपमान किया, उस अपमान को अगर एक कोर्ट ने कॉग्निजेंस लेके एक फैसला किया तो आज मिस्टर राहुल गांधी कहते हैं कि वो कोर्ट ही गलत है। मिस्टर राहुल गांधी का यह विचार है कि इस देश पे राज करना उनका अधिकार है, उनका जन्मसिद्ध अधिकार है, ऐसा उनका सोचना है। वो एंटाइटलमेंट की राजनीति करते हैं। उनको लगता है कि एक परिवार में पैदा हो गए तो देश पे राज करना उनका जन्मसिद्ध अधिकार बन जाता है।
और विनायक दामोदर सावरकर पर अपनी टिप्पणी को लेकर पूर्व सांसद राहुल गांधी मुसीबत में फंसते हुए नजर आ रहे हैं। उनके खिलाफ सावरकर के पोते रंजीत सावरकर ने मुकदमा दर्ज करने की बात कही है। रंजीत सावरकर ने कहा है कि अगर राहुल गांधी सावरकर पर दिए अपने बयान पर माफी नहीं मांगते हैं तो उनके खिलाफ हम एफआईआर करेंगे। उन्होंने कहा है कि ये पहली बार नहीं है जब राहुल ने सावरकर का अपमान किया है, इससे पहले भी उन्होंने उनका अपमान किया है।
और उसके ऊपर राहुल गांधी हर बार जब अपमान करते हैं तो हमने उस पर कानूनी कार्रवाई की है। बीच में महाराष्ट्र में उन्होंने जो स्टेटमेंट किया था उसके अगेंस्ट पुलिस केस भी मैंने की है। 5 साल पहले मैंने भोईवाड़ा कोर्ट में केस किए फौजदारी, और उसके ऊपर कोर्ट ने डायरेक्शन दिए पुलिस को कि उनको नोटिस दी जाए, तो और अभी जाके मैं वापस कार्रवाई करूंगा ही।
और बिजली के ट्रांसफार्मर में लगी भयंकर आग, आग ने विकराल रूप धारण किया है। धू धू कर जला ट्रांसफार्मर, दुकान भी आग की चपेट में आई। फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर पाया काबू। बिजनौर के नजीबाबाद थाना क्षेत्र का मामला है। आग ने विकराल रूप ले लिया है। आपके टीवी स्क्रीन पर है कि किस तरीके से आग धीरे धीरे विकराल रूप लेता जा रहा है और दमकल विभाग की गाड़ियां भी मौके पर मौजूद है। आग को बुझाने की कोशिश लगातार की जा रही है। धू धू करके ट्रांसफार्मर जो है वो जल उठा और इस भयंकर आग ने जो दुकान को भी अपनी चपेट में ले लिया है। तो ट्रांसफार्मर में आग लगी, जिसके बाद से आग ने कितना विकराल रूप ले लिया है ये आपके टीवी स्क्रीन पर है। दमकल विभाग की गाड़ियां भी वहां पे पहुंची है मौके पर और लगातार आग को बुझाने का काम किया जा रहा है। और झांसी से एक खबर सामने आई है, जहां देर रात डकैती कांड के बदमाशों से स्वाट और गुरसराय थाना पुलिस की मुठभेड़ हो गई। बता दें कि मुठभेड़ में दो बदमाशों के पैर में गोली लगने से घायल हो गए। वहीं दो बदमाशों को पुलिस टीमों ने गिरफ्तार कर उनके कब्जे से तमंचा, कारतूस सहित लूटी गई नकदी और जेवरात बरामद कर लिए हैं। बताया जा रहा है कि पुलिस बदमाशों की मुठभेड़ की सूचना पर एसएसपी सहित आला अधिकारी मौके पर पहुंच गए हैं।
डकैती कांड के बाद पुलिस द्वारा लगातार चेकिंग की जा रही थी और चेकिंग में ये पता चला कि टोड़ी फतेहपुर साइड से दो मोटरसाइकिल सवार पे दो बदमाश रवि बरार और मुलायम सिंह द्वारा फायरिंग की जाने लगी, जिससे पुलिस द्वारा भी फायरिंग की गई, जिससे रवि बरार और मुलायम को गोली लगी। इन्हें चिकित्सा हेतु CSC भेजा गया है। इसके अलावा जिनके पास से कुछ एक असलाहा बरामद हुआ है और कुछ पैसे और इनके द्वारा डकैती व चोरी में किए जाने वाले उपकरण भी बरामद हुए हैं।
और इस बीच बड़ी जानकारी, सामान लेकर जा रही मालगाड़ी का इंजन पटरी से उतरा। रेलवे यार्ड से सामान लेकर जा रही इंजन पटरी से उतरा। PQRS yard से लेकर जा रही थी मालगाड़ी पटरी से उतरे इंजन की सूचना मिलने से मचा है हड़कंप। PQRS railway yard के पास का मामला बताया जा रहा है। तो मालगाड़ी पटरी से उतर चुकी है। ये तस्वीरें मालगाड़ी की है जहां पे पटरी से उतर चुके PQRS yard से लेकर जा रही थी मालगाड़ी। पटरी से उतरे इंजन की सूचना मिलने पर हड़कंप मच चुका है। बड़ी जानकारी आपके साथ साझा करें। रेलवे यार्ड से सामान लेकर जा रही इंजन पटरी से उतर चुकी है। PQRS railway yard के पास का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। तो सामान लेकर जा रही मालगाड़ी का इंजन पटरी से उतर चुका है। रेलवे यार्ड से सामान लेकर जा रही थी इंजन जब पटरी से उतर चुकी है। बता दें सामान लेकर जा रही थी मालगाड़ी का इंजन पटरी से उतरा। रेलवे यार्ड PQRS yard से लेकर जा रही थी मालगाड़ी। पटरी से उतरे इंजन की सूचना मिलते ही मचा हड़कंप। बड़ी जानकारी आपके साथ साझा करें। रेलवे यार्ड से सामान लेकर जा रही थी इंजन पटरी से उतर चुकी है। PQRS railway yard के पास का ये पूरा मामला है। तो रेलवे यार्ड से सामान लेकर जा रही इंजन जब पटरी से उतर चुकी है। बता दें कि आपको PQRS yard से लेकर जा रही थी मालगाड़ी और इसी बीच जैसे ये सूचना मिली इलाके में हड़कंप मच गया है। बता दें इंजन की सूचना मिलते ही मचा है हड़कंप। बड़ी जानकारी आपके साथ साझा कर रहे हैं। सामान लेकर जा रही थी मालगाड़ी का इंजन पटरी से उतरा। PQRS railway yard के पास का ये मामला है। और संभल में दो बस चालकों के बीच आगे निकलने की होड़ में बड़ा हादसा होते होते टल गया, जहां बस चालकों की मस्ती की वजह से सवारियों से भरी बस रॉन्ग साइड जाकर डिवाइडर से टकरा गई, जिसके बाद मौके पर पहुंची ट्रैफिक पुलिस ने बस का 7,000 रुपए का चालान काटा। साथ ही चालक को सख्त हिदायत दी कि आगे से ऐसा ना करे और छोड़ दिया। वहीं बस में सवार यात्रियों में घटना के बाद दहशत का माहौल बना है। बताया जा रहा है कि बस का चालक नशे में था, इसी वजह से ये हादसा हुआ। रोडवेज बसों में आगे निकलने की होड़ पे यह हादसा हो गया, जिसके बाद से 7,000 का चालान काटा गया।
जो रोडवेज थी कंपटीशन में गाड़ी बड़ी स्पीड से लेके आ रहे थे मुरादाबाद की तरफ से, और ब्लॉक के सामने आके जो देख रहे थे लोग, उन्होंने बताया कि एक अगली वाली रोडवेज के ब्रेक लगे तो पीछे वाली रोडवेज के ब्रेक नहीं लगे और गाड़ी उसने रॉन्ग साइड काट दी और उसी कारण वो डिवाइडर में भी टकराई। तो इस पर चालान की कार्रवाई की, चालक द्वारा जो रॉन्ग साइड लेके आया और जो खतरनाक दशा से गाड़ी चला रही थी, इसमें गाड़ी का चालान किया गया। और जो वाहन चालक थे इनको आगे से हिदायत दी कि कभी भी स्पीड में और रॉन्ग साइड ड्राइविंग ना करें।
आपस में भगा रहे थे दोनों, सवारी भरी हुई थी फुल, चक्कर में डिवाइडर पर चढ़ा दी गाड़ी।
नहीं लगे गाड़ी के एकदम, तो मुझे गाड़ी मेरे आगे थी, फिर मुझे कट मारना पड़ गया इमरजेंसी, तो नहीं तो अगली गाड़ी में ठुक जाती गाड़ी, एक्सीडेंट हो जाता बहुत।
तो फिलहाल के लिए बुलेटिन में इतना ही। बाकी की जानकारी के लिए देखते रहिए Indiavoice.